हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel solar innovative products पर। और दोस्तों, मैं आशा करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो का थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे कि किस प्रोडक्ट के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, ये बैटरी से चलने वाला cooler है। आपको बताएंगे फैक्ट्री में कैसे बनता है, आप इसको घर पर भी बना सकते हैं। तो ये चार फीट का cooler है, बड़ा वाला cooler है। ये बैटरी से चलता है, सोलर से भी चलता है। तो इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। कैबिनेट आप देख सकते हैं, इसके अंदर ब्लैक वाली जो डीसी मोटर है, कॉपर की प्योर कॉपर मोटर है, हाई टॉर्क मोटर है। एंड नीचे आप देखेंगे तो पंप है, डीसी पंप, यानी कि जो बैटरी से पावर लेके पानी को ऊपर लिफ्ट करता है। ये इसका कंट्रोल पैनल है दोस्तों। इसमें आप मोटर की स्पीड को कम ज़्यादा कर सकते हैं, पंप को ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो ये कंट्रोल पैनल है और इसके अंदर थ्री स्पीड कंट्रोल है और इसका ये स्पीड कंट्रोल सर्किट है डीसी वाला। तो ये इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरी है, इससे आपकी मोटर की स्पीड, टेम्परेचर सब मेंटेन रखता है ये कार्ड। एंड आप देख सकते हैं सब में फिट हो चुके हैं। तो ये कैसे बनता है इसी के बारे में डिस्कस करेंगे, आप घर पे कैसे बनाएं। तो इसको देख के वीडियो को आप अपने घर पे भी बना सकते हैं cooler. तो दोस्तों, ये एक आर्म जो होती है हमारी मोटर में जो फिट करने के लिए, जो एंगल्स होती है उसमें मोटर फिट कर लिए। और सबसे ब्लेड ब्लेड जो है इसका सबसे पहले मोटर में फिट करने के बाद उसकी आर्म जो है वो फिट कर लें। तो ये फिट कर लिए। ये हमारा इलेक्ट्रॉनिक स्पीड कार्ड है, ये हर cooler में मिलेगा, इसमें सेफ्टी प्रोटेक्शंस भी हैं। एंड ये अब इसमें फ़िट करेंगे। तो इसकी जो हमने आर्म्स हैं ये लगा लिए हैं, जो एंगल्स हैं। और पहले इसमें सबसे पहले पंखड़ी लगानी है। तो इसमें रबड़ के वॉशर्स लगते हैं ताकि मोटर हिले ना और वाइब्रेशन ना करे, तो रबड़ के वॉशर्स लगा लें। तो आप भी जब घर पे बनाएं तो ये ज़रूर लगाएं। और ये डीसी पंप है, बारह वोल्ट से चलता है। यही रेस्पॉन्सिबल है पानी को लिफ्ट करने के लिए, इसी से ही पानी सर्कुलेट होता है तीनों विंडो में। तो ये भी प्योर कॉपर का BLDC pump है। एंड ये इसकी रोटरी है जिससे हम स्पीड सिलेक्शन करते हैं। इस टाइप की रोटरी लगती है आपकी पंप के लिए और स्पीड सिलेक्शन के लिए। तो ये फ्रेम हम लगा रहे हैं दोस्तों, इसको ध्यान से लगाएं। चारों पॉइंट पे आप रबड़ लगाएं ताकि वाइब्रेशन की मैं वाइब्रेशन ना हो, cooler के अंदर जब चले आवाज़ ना आए। तो और वाशर ज़रूर लगाएं। तो इसमें वाशर लगा दिया, रबड़ लगा दिया। अभी ये जो इंजीनियर हैं हमारे, ये इसमें लगा रहे हैं। और सारे चारों स्क्रू जो हैं जो कैबिनेट पे माउंट कर रहे हैं वो सारे टाइट होने चाहिए ताकि मोटर जब चले तो वाइब्रेशन ना हो। तो आप देख सकते हैं वीडियो में चारों स्क्रू अच्छे से टाइट कर रहे हैं इंजीनियर हमारे। एंड इसके बाद चारों कनेक्शन टाइट करने के बाद आप देख लें कहीं से आ, मोटर हिल तो नहीं रही है। मोटर का अलाइनमेंट देख लें, पंखड़ी जो है विंडो से बिल्कुल सीधी होनी चाहिए और तिरछी तो नहीं है। तिरछी होगी तो भी एयर फ्लो में डिस्टर्बेंस क्रिएट होगा, पूरा फ्लो नहीं आएगा। ये डीसी पंप है, डीसी पंप लगा रहे हैं, मोटर इन्होंने फिट कर दी है। तो डीसी पंप के लिए एक हमारे पास इस बॉडी के साथ ही आता है जिसमें हम डीसी पंप को टाइट करते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो में।
तो उसी के थ्रू पंप आपका होल्ड करेगा, नहीं तो वो पंप हिलेगा। तो दोस्तों ये वाली स्ट्रिप जो है इसमें पंप को टाइट करेंगे हम। पंप के जो टॉप नेक है उसमें डाल के दो स्क्रू से टाइट कर लेंगे। ये स्ट्रिप लगती है। तो इसकी हेल्प से अब हम पंप को लगाएंगे और इसके कनेक्शन करेंगे, फिर आपको चला के दिखाएंगे कैसा इसका एयर फ्लो है। तो पंप लगा रहे हैं इसमें। अब इसकी वायरिंग मैं टॉप में ले आके कंट्रोल पैनल की वायरिंग भी दिखाऊंगा आपको, वायरिंग कैसे करनी है। तो थ्री स्पीड कंट्रोल कैसे काम करेगा, कैसे कनेक्शन करने हैं, वो भी आप देख सकते हैं इस वीडियो में। सारी वायरिंग रूटिंग करके आप मेन कंट्रोल पैनल पे ले आएंगे। पंप की वायरिंग आ गई है, प्लस आपकी मोटर की वायरिंग ऊपर आ गई है। ये कंट्रोल सेक्शन है, इसमें अभी दोस्तों आपकी टोटल छः तारें आएंगी। तो अभी ये मोटर बीच के सेंटर पॉइंट जो है मोटर के कनेक्शन है, तो मेन जो मोटर है उसका कनेक्शन कर रहे हैं। एंड जो लास्ट वाले फर्स्ट और लास्ट है वो आपका इनपुट सप्लाई है। तो अभी मोटर कनेक्शन कर दिया और इसी कार्ड से ही आपको जाएगी पंप के लिए सप्लाई बनेगी। तो यहाँ से एक टैपिंग लेके पंप की रोटरी पे जाएगी और वहाँ से रोटरी के थ्रू पंप को पॉजिटिव मिलेगा। तो मोटर के कनेक्शन कर दिए हैं, आप देख सकते हैं वीडियो में। सेंटर के मतलब बीच के दोनों पॉइंट प्लस माइनस मोटर का है, मोटर के कनेक्शन कर दिए हैं। यहाँ पे सिर्फ मोटर के कनेक्शन करने हैं, इसके अलावा किसी के कनेक्शन नहीं करने हैं। और कनेक्शन टाइट होने चाहिए, सब हिला के देखें टाइट करने के बाद कोई लूज़ तो नहीं है। लूज़ होता है तो उसमें क्या होता है, स्पीड वेरी करती है, कम तेज़ कम तेज़ ऐसा होता है। तो मोटर कनेक्शन कर दिए हैं। अब हम आपको ये हमारे पंप के कनेक्शन आ गए हैं, जो हमारा वाटर पंप है BLDC pump, उसके कनेक्शन है। तो दोस्तों अब इसमें क्या करेंगे हम, ये केबल ले लिए हमने, मेन केबल जो बाहर से आएगी इनपुट, इसमें जो एक पंप है, पंप का नेगेटिव जो है वो नेगेटिव से कॉमन करके नेगेटिव पे लगा देंगे, तीनों कार्डों का नेगेटिव कॉमन हो जाएगा, ठीक है ना। और ये जो पॉजिटिव है, पॉजिटिव जो होएगा टैपिंग हो गया इसके थ्रू आएगा। तो नेगेटिव हमने कनेक्ट कर दिया है। अब पॉजिटिव जो है यहाँ से एक टैपिंग लेंगे प्लस से और रोटरी की तरफ घुमा के पंप को पॉजिटिव देंगे। कनेक्शन हमेशा चेक करें, जैसे मैं हर बार बताता हूँ, connection should be tight. And अब एक टैपिंग लेंगे यहाँ से हम पॉजिटिव की, ये हमारा कंट्रोल पैनल है, तो ये टैपिंग ले ली हमने पॉजिटिव की ये, और इसी टैपिंग से आपको जो थ्री स्पीड कंट्रोल है वहाँ भी सप्लाई जाएगी। तो एक टैपिंग ले ली हमने सप्लाई का इनपुट के प्लस से, तो ये इसी से ही दोनों रोटरी पे जा रही है, आप देख सकते हैं वीडियो में। दोनों रोटरी को जो पॉजिटिव सप्लाई मिलेगी इसी पॉइंट से मिलेगी। तो ये हमने इनपुट पे लगा दिया है, जो ट्वेल्व वोल्ट इनपुट आएगा।
और कनेक्शन करने के बाद एक बार हिला के ज़रूर देख लें कि कनेक्शन सही हुआ है या टाइट है, ढीला, वो ज़रूर देखें। कभी हमें लगता है टाइट हो गया बट वो लूज़ होता है तो उससे क्या होता है, स्पीड वेरी करती है, कनेक्शन का टर्मिनल जलने का डर रहता है। तो कनेक्शन कर दिए हमने। ये थ्री पॉइंट जो जा रहे हैं इसमें ये स्पीड के हैं, कंट्रोल पैनल लगा दिया है। तो दोस्तों मैं इसको एक बार चला के आपको दिखाऊंगा। ये सेंटर वाला जो पॉइंट है ये थ्री स्पीड कंट्रोल का है, इसे तीनों स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। एंड जो थर्ड वन है वो पंप का है, पंप को ऑन ऑफ कर सकते हैं वहाँ पे। यहाँ से तीन सीट स्विच, तीन स्पीड जो सेलेक्ट करेंगे सेंटर पॉइंट से एंड लास्ट वाले से जो BLDC pump है इसको ऑन या ऑफ करेंगे। डीसी स्विंग इसमें ऑप्शनल होती है, तो आप चाहें तो ले सकते हैं, ना चाहें तो ना ले सकते हैं, आपकी मर्जी है। वैसे डीसी स्विंग बहुत लोग कम मांगते हैं। और इसकी स्पीड मैं आपको एक बार चला के दिखाऊंगा अभी कि क्या इसका एयर फ्लो है मोटर का, कितनी स्पीड है, क्या थ्रस्ट है इसका। ये पानी डालने के लिए पॉइंट है, इसको खोलेंगे तो यहाँ से पानी इंसर्ट कर सकते हैं टैंक में। और दोस्तों इसका 65 लीटर का टैंक है, तो आप किट लेके भी किसी भी cooler में फिट कर सकते हैं। कोई भी बॉडी आपके पास है बड़ी तो आप बड़ी मोटर एंड पंप ले सकते हैं, या फिर आपके पास छोटी बॉडी है, पुराना कोई cooler पड़ा है उसे फिट करना चाहें, छोटा है तो छोटी मोटर पंप ले सकते हैं, आप अपने घर पे ही बना सकते हैं। तो ये ऑन मैंने कर दिया, आप देख सकते हैं, आप स्पीड देख सकते हैं, नंबर वन पे चल रही है, अब ये नंबर टू पे है। बहुत ज़बरदस्त स्पीड है दोस्तों। और स्पीड में ये मानो नॉइज़ फ्री है, कोई ज़्यादा नॉइज़ नहीं है, बिल्कुल साइलेंट चल रहा है। और एयर फ्लो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, आप देख सकते हैं। मैं रुमाल आगे लगा के दिखाऊंगा आपको, बहुत अच्छा एयर फ्लो है। ये देखिए दोस्तों, बहुत अच्छा एयर फ्लो है, पंद्रह फीट तक आसानी से हवा पहुंच रही है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलें।